अगर आप भी रिलाइंस जियो फोन टू नहीं खरीद पाए हैं तो परिशान होने की जरूरत नहीं है क्यूंकि इसकी अगली सेल की शुरुवात हो चुकी है इस फोन को आप आज असानी से खरीद सकते हैं इसके साथ आप इसकी खरिदारी पर 200 रुपई का पेटियम केश बैक भी पा सकते हैं जियो फोन टू की पहली फ्लेट सेल 16 अगस्त 2018 को हुई जिसमें कुछ ही मिन्टो के भीतर फोन आउट आउट आफ स्टॉक हो गया था आगे की जानकारी के लिए आपको बता दें कि जियो फोन टू की बुकिंग जियो डॉट कॉम ओपन करने पर सबसे पहले जियो फोन टू की फ्लेट सेल का ऑप्शन आईगा इसमें आपको फ्लेट सेल पर क्लिक करना होगा इसके बाद स्क्रिन पर बाइ नाउ का विकल पाएगा बाइ नाउ पर क्लिक करके आप अपने इलाके का पिन को डाल कर होम डिलिवरी की उपलगता के बारे में जान सकते हैं बुकिंग में आपको अपना नाम, मुबाइल नंबर, इमेल आईजी डालनी होगी इसके बाद आप जिस एजरेस पर फोन की डिलिवरी चाहते हैं वो डालना होगा इस प्रोसेस को पूरा करने के बाद आपको पेमेंट करना होगा आप नेट बैंकिंग, डाबिट कार्ड, क्रेजिट कार्ड के जर्ये अपना पेमेंट कर सकते हैं इस फोन की booking कराने के बाद आपको अपने register number या फिर email ID पर confirmation notification मिलेगा आगे की जानकारी के लिए आपको बता दें जियोफोन 2 के features जियोफोन 2 में full keyboard के साथ horizontal screen display होगा full keyboard में quality keypad दिया गया है जिससे typing में काफी असानी होती है इस फोन में आपको 2.4 इंच का display और 512 MB का rim और इसके साथ 4G का internal storage मिलेगा जिसे micro SD card के जरिये 128 GB तक बढ़ाया जा सकेगा अगर camera की बात करें तो फोन के rear end में 2 megapixel का primary camera होगा जो आपकी selfie के लिए इस mobile में front में VGA camera होगा ये phone Wi-Fi, GPS, Bluetooth और FM से less होगा ये phone 2 में 2000 mAh की बैटरी भी होगी ये KI operating system पर चलेगा इसमें quality keypad होगा इस phone में voice assistant के लिए एक dedicated button भी होगा ये phone 24 भारती भाशाओं को support करेगा और साथ ही ये voice command को भी support करेगा physical quality keypad वाले इस phone में WhatsApp और YouTube जैसे feature भी दिये गए है यानि कि आप इसमें WhatsApp यूज करने के साथ साथ YouTube पर वीडियो भी देख सकेंगे येसरते जाए है ये देख साथेधिगर अरी येए है ये अर्यख पनानी काृश्छ ये